नमस्कार, इस समय हम Madhya Pradesh के जिला Rewa अंतर्गत वन परिक्षेत्र Sirmour उप वन परिक्षेत्र लाल गांव में कांकर बीट के आसपास है। हम आपको एक SEDHA छिउला का पेड़ है, है ना, छिउला के पेड़ के पास खड़े हुए हैं। इसकी हम कुछ स्थितियां आपको दिखाते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि इस क्षेत्र में दीमक का प्रभाव ज़्यादा रहता है। जहाँ पे हम खड़े हुए हैं, हमारा ये एरिया कांकर बीट में मौरनिया नाले के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे हर जगह छोटे छोटे SEDHA और छिउला के पेड़ आप देख सकते हैं। हम ये जायजा ले रहे थे कि इतनी जो इनमें दीमक रहती हैं, दीमक इस पेड़ को, इन पेड़ों को कैसे प्रभावित करती है। तो जैसे आप देखिए, ये दीमक, ये दीमक ये निकलेगी, इसके अंदर आपको बाद में दीमक के जो कीड़े होते हैं वो मिलेंगे, worms इस तरह से। तो इस तरह से दीमक है इस पेड़ में। ये है छिउला का पेड़ और इसी तरह से इसमें आपको तमाम ये दीमक दिखेगी।
पलसा कहे जावे का।
पल, पालस, PALASH, ये PALASH, छिउला यानी कि PALASH।
पलसा।
हाँ, हमारे एक साथी कह रहे हैं कि ये यहाँ की गांव की भाषा में पलसा बोलते हैं, वैसे PALASH है इसका शुद्ध हिंदी में भाषा, संस्कृत में PALASH बोलते हैं और वैसे गांव की भाषा में छिउला बोलते हैं। तो हमारा तात्पर्य था कि इसके हम कंसंट्रेट कर रहे थे इस बिंदु पर कि इसमें जो दीमक है, इसी तरह से लगभग सभी पेड़ों में आप आसपास देख सकते हैं कि जो भी SEDHA के, हाँ SEDHA के विशेष तौर पे और छिउला के पेड़ हैं, है ना। हाँ, जैसे यहाँ पे देखें, ये यहाँ भी ये दीमक का प्रभाव इसमें है, दीमक का इस पेड़ में भी प्रभाव है, दीमक का इस पेड़ में भी प्रभाव है। इस तरह से दीमक की वजह से इनको नुकसान होगा बाद में। ये पेड़ हाँ, ये पेड़ सूख जाएंगे और सूख जाएंगे तो लकड़हारे या यहाँ पे जो भी अवैध कटाई करने वाले लोग हैं, सूखा हुआ पौधा के नाम से इनको काट करके ले जाएंगे। तो समस्या ये है कि ये तो प्राकृतिक है, वैसे काफ़ी हद तक कि दीमक जो है प्राकृतिक है, लेकिन प्राकृतिक तो है पर क्या किया जा सकता है, क्या इसके लिए कोई प्रयास किया जा सकता है? अब यह बात वन विभाग ही बता सकता है, Madhya Pradesh सरकार बता सकती है, भारत सरकार बता सकती है कि क्या पर्यावरण की सुरक्षा के लिए वन विभाग को कोई विशेष ऐसे इंतजाम करने होते हैं जिसमें pest control किया जा सके। इनमें कोई ऐसी व्यवस्था होगी कि आ, आ, इनको दीमक की जो आ, जिस तरह से दीमक से पौधे बर्बाद हो रहे हैं तो इनको बचाया जा सके। अब ये सबसे बड़ा बिंदु है जो हम आपके समक्ष रख रहे हैं और शासन आ, समाज के समक्ष रख रहे हैं कि इसका क्या समाधान है, क्या समाधान किया जाए इस तरह से। धन्यवाद।